नमस्कार किशन वाईओ बाजार रिपोर्ट चैनल प्रमें हेमंत यादव आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं जैपूर महाना मंडी में हैं और लस्वन में आज क्या अपडेट रहा कितनी आवक रही 29 नवंबर दो हजार 24 हो चुका है क्वालटी आपके सामने है हर्याना वाला लस्वन देशने के मिल जा है क्वालटी देख सकते हैं बिलकुल बिलकुल वो तो आनी थी सर क्योंकि सर्दियों में थोड़ा बहुत आम पब्लिक के लिए भी रहात होनी चाहिए क्या लस्वन में क्या कुछ माह२ घरम है तन्डा हुआ जो घराकी भी थंडी होगी बिलकुल तर्फ लॉब करे तो आवक कितनी होगी और उपर में तोड़े नरम हो गए अभी मार्केट देखके चले हैं तो अपन पहले पीचे में 170 रुपे एक सो सत्रासी तो सरी आतानक से जो ग्राउट है इसका कारण क्या है कि विदेशी मालों का फुल प्रेसर माल है और वह मद्धे भी करें अपने इंदुस्तान में आके बिल्कुल बिल्कुल असी रुपैसे वह भी डाइसो रुपे तक भी करें असी से डा प्रेश्या है उनमें क्या पॉस्टेन है से कली विख्री वह एक सो चालीस रुपे शलेगे एक सटी शूपर मालों बोसुर्थ ठीक है सब यह वाले कहा के माल है हर्याना वाले अर्याना है पहले तीन सो वीच पर बिख्रा था आज दो सब्सक्राइब अच्छा और यह क्या है यह वह जी माने है अबन पहले तीन सो भी करेते हैं अभी यह दो सार्च तो मतलब दोस्तों तीन सब्सक्राइब मार्केट रहेगा है उपर में अब तो उटी वाला लसुन आएगा तो और भी ग्रावट हो सकते हैं नहीं आएगा उटी तो पुराना तो यह नहीं अगर उटी के टाइम तक अगर चाइनीज माल आता रहता है तो हो सकता है गिरावट और भी आजे गिरावट तो आप देखो इस्टेन यहां बज्यार रुकने चाहिए अच्छा क्योंकि अब इतना बद्द हो गया किसान भी इस बावों में बेचने कुश्य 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 कु और कुछ लोग कहते थे ना कि हमेशा मंदा बोलते हैं देख लो मंदे का सब्सक्राइब हो बताते हैं आगी रिपोर्ट है जो बताई है आगे कि हम बगवान तो यह नहीं बविश्वनी आगे की करते हैं तो अच्छा अनुमान लगा के बता सकते हैं कि आने वाल समय में क् अभी के समय में यह चल रहा है यह बहुत बहुत बढ़े आशार आपना मोबाइल नमबर नमबर है निन्यान में 28330-400 परम का नाम है धन्नी देवियांड कंपनी दुकान नमबर एच होगा चालो जी दन वानम